Toppers Work में आपका स्वागत है दोस्तों। हमें कमेंट करके वीर ने कहा था कि framing of constitution and constituent assembly पर एक वीडियो बनाने। सो हमारा आज का टॉपिक यही है दोस्तों कि संविधान सभा क्या है, संविधान कैसे बना, ये सभी चीज़ें आज हम अपने इस वीडियो में देखने वाले हैं। सो पहले हम कुछ प्रीवियस ईयर्स के क्वेश्चन देखते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन आया हुआ है दोस्तों कि किस तरह से इंडिया का जो संविधान था, इंडिया का जो constitution था वो बना और Constituent Assembly यानी कि संविधान सभा में किस तरह से वो पास हुआ। सेकंड क्वेश्चन है, आ, हमें इसमें भारत का संविधान, इंडिया का constitution का स्ट्रक्चर बताना है, मतलब उसकी संरचना बतानी है। सो, शुरू करते हैं। Introduction में हम देखते हैं दोस्तों कि भारत की आज़ादी के साथ ही एक संविधान की ज़रूरत समझी गई ताकि देश को एक प्रॉपर मैनर में चलाया जा सके। सो, 1934 में ही M.N.Roy आइडिया देते हैं Constituent Assembly बनाने का, जो कि भारत का संविधान बनाएगी। 1942 में फिर सर स्टैफर्ड क्रिप्स जो है वो क्रिप्स मिशन भेजते हैं, पर उसे मुस्लिम लीग रिजेक्ट कर देता है। क्रिप्स मिशन का दोस्तों ये एम था कि जो इंडियन लीडर्स थे और जो मुस्लिम लीग के लीडर्स थे उनकी हेल्प से ना वर्ल्ड वार टू में जो इंडियंस का वो हेल्प चाह रहे थे, भारतीयों का सहयोग प्राप्त करना चाह रहे थे। सो ये फेल हो जाता है क्रिप्स मिशन, क्योंकि मुस्लिम लीग जो था वो दो अलग असेंबली चाह रहा था। सो फाइनली एक कैबिनेट कमीशन आता है 1946 में, जिसमें दो अलग Constituent Assembly की जो मांग थी ना मुस्लिम लीग की, उसको तो नकार दिया गया था, पर उसके बाकी सारे प्रोविजंस कुछ इस तरह से थे कि मुस्लिम लीग और कांग्रेस दोनों को वो एक्सेप्टेबल होता है। एंड कैबिनेट मिशन का जो मेन एम था वो यही था दोस्तों कि Constituent Assembly का फॉर्मेशन। सो, हम कुछ बैकग्राउंड में देख लेते हैं कि इस समय बैकग्राउंड में क्या चल रहा था। सो, पृष्ठभूमि में हम देखते हैं कि 1773 में रेगुलेटिंग एक्ट आता है जो बंगाल के गवर्नर को बंगाल का गवर्नर जनरल बना देता है, और साथ ही ब्रिटिश सरकार का पहला कदम था ये जिससे वह ईस्ट इंडिया कंपनी के कामों को अब कंट्रोल कर सके। 1784 में पिट्स इंडिया एक्ट आता है जिससे कि ब्रिटिश सरकार कंपनी का जो कामकाज था, उसका जो प्रशासन था, उसको पूरी तरह से वो ब्रिटिश सरकार के कंट्रोल में हो जाता है। 1909 में मॉर्ले मिंटो रिफॉर्म्स आता है। यह कम्युनल रिप्रेजेंटेशन पर बेस्ड था दोस्तों, यानी कि सांप्रदायिक प्रतिनिधित्व है ना, वो उस पर बेस्ड था।
सो, हम कह सकते हैं कि उस समय के पॉलिटिक्स को ना एक कम्युनल कलर दे रहा था, है ना, धर्म के नाम पर सीट का बंटवारा, धार्मिक वो में बांट रहा था लोगों को। 1919 में एक्ट आता है जिसे मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड रिफॉर्म्स भी कहते हैं। यह प्रोविंस का जो सब्जेक्ट था ना, जो विषय वस्तु थी, उसको दो हिस्से में बांट रहा था। एक था ट्रांसफर, दूसरा था रिजर्व। तो ब्रिटिश बहुत चालाक हुआ करते थे। जो भी इम्पोर्टेंट चीज़ें थी ना, जैसे कि डिफेंस वगैरह, कृषि, जो भी इम्पोर्टेंट चीज़ें थी, उन्होंने वो सब रिजर्व अप रिजर्व में रखा था अपने लिए। और इसके साथ ही बाई कैमरलिज्म यानी कि द्विसदनात्मक जो संसद है वो आया है ना, कि अब संसद में दो हाउस होंगे एंड इलेक्शन भी कैसा होगा, डायरेक्ट होगा, यानी प्रत्यक्ष निर्वाचन होगा। अब हम देखेंगे Constituent Assembly किस तरह बना था, उसका कंपोजिशन क्या था दोस्तों। सो, संविधान सभा है ना, जो कैबिनेट मिशन के तहत 1946 में बना था। कैबिनेट मिशन में कहा गया था कि संविधान सभा में 389 सीट्स होंगे, जिसमें 296 जो है वो ब्रिटिश इंडिया के लिए होंगे, 93 जो प्रिंसली स्टेट्स के लिए होंगे, यानी कि जो राज्य जो राजाओं के अधीन थे उनके लिए होंगे। और यह सीट जो थी ना दोस्तों, ये पॉपुलेशन के आधार पर, जनसंख्या के आधार पर दिया जाएगा। और किसी भी कम्युनिटी का, किसी भी स, सम, समुदाय का जो प्रतिनिधि है वो उसी समुदाय यानी इसी कम्युनिटी के लोगों के द्वारा चुनी जाएगा। इस तरह से हम देखते हैं कि संविधान सभा यानी कि Constituent Assembly में कुछ लोग इलेक्टेड थे और कुछ लोग नॉमिनेटेड थे यानी मनोनीत थे। प्रिंसली स्टेट्स ने तो पहले इसमें भाग नहीं लिया था, वो बाद में लेते हैं। इस संविधान सभा में हर समुदाय और हर धर्म के रिप्रेजेंटेटिव थे, प्रतिनिधि थे। साथ ही उस समय के जितने भी जो इम्पोर्टेंट नेता, जो लीडर्स थे या जो लोग थे, वो सभी इसके सदस्य थे, एक्सेप्ट गांधी जी एंड जिन्ना, इन दोनों को छोड़कर। अब हम देखते हैं कि ये संविधान सभा काम कैसे करती है, इसका वर्किंग देखते हैं। तो संविधान सभा की पहली मीटिंग 9 दिसंबर 1946 को होती है। मुस्लिम लीग इस मीटिंग का बहिष्कार करती है, बॉयकॉट करती है, इसमें पार्ट नहीं लेती है और एक अलग देश पाकिस्तान की मांग पर वो अड़ा रहता है मुस्लिम लीग। उस सभा में डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा को टेम्पररी बेसिस पे मतलब अस्थायी तौर पर प्रेसिडेंट चुन लिया जाता है, क्योंकि वो उन सभी में सबसे अधिक बुजुर्ग थे, तो इस बेसिस पर उन्हें चुना जाता है। एंड फाइनली इलेवेंथ दिसंबर को इलेक्शन होता है, जिसमें कि डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को प्रेसिडेंट और एच सी मुखर्जी को वाइस प्रेसिडेंट चुन लिया जाता है।
सो, अब हम देखेंगे कि किस तरह से संविधान को फ्रेम किया गया, किस तरह से उसे बनाया गया। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है दोस्तों, इसे हम बहुत अच्छे से समझेंगे। सो थर्टीन दिसंबर 1946 को जवाहरलाल नेहरू सॉरी हाँ जवाहरलाल नेहरू ऑब्जेक्टिव रिजोल्यूशन लाते हैं एंड uh, सभा में इसको 22 जनवरी 1947 को पास कर दिया था फाइनली। ऑब्जेक्टिव रिजोल्यूशन को हिंदी में उद्देश्य संकल्प कहते हैं। सो, अगर सिंपल सेंस में कहे तो जो ऑब्जेक्टिव रिजोल्यूशन था इससे कॉन्स्टिट्यूशन मेकर्स को ना एक दिशा दी जा रही थी कि आपको इससे इसके बेसिस पे संविधान को बनाना है, ठीक है। इसमें कहा गया था कि इंडिया एक डेमोक्रेटिक देश होगा, है ना, रिपब्लिक होगा यानी गणतंत्र होगा, यानी कि जो जो हेड होगा ना, जो स्टेट कंट्री का जो प्रेसिडेंट है वो इलेक्टेड होंगे, ठीक है। माइनॉरिटीज को सेफ गार्ड दिया जाएगा, जो बैकवर्ड क्लासेस थे उनको सामाजिक और शैक्षिक तौर पे सपोर्ट किया जाएगा। सो, इसमें ये सारी चीज़ें थी। फ्रेंड्स, uh, अगर आपको ये वीडियो हमारा अच्छा लग रहा है, हेल्पफुल लग रहा है, सो प्लीज़ इसे लाइक करें एंड हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। और अगर आपकी भी वीर की तरह किसी टॉपिक पर वीडियो चाहते हैं सो प्लीज़ हमें वो कमेंट करके बताएं, हम उस पर जल्द से जल्द वीडियो लाने की कोशिश करेंगे। सो, uh, हम अब आगे देखते हैं कि संविधान सभा में कुछ कमिटीज़ बनती हैं जो कि अलग अलग कामों को देख रेख के लिए बनती हैं। आठ उसमें मेजर कमिटीज़ होती है और बाकी माइनर कमिटीज़ होती हैं। जैसे कि यूनियन पावर कमेटी थी जवाहरलाल नेहरू के पास, यूनियन कॉन्स्टिट्यूशन कमेटी भी थी जवाहरलाल नेहरू के पास, स्टेट्स कमेटी भी थी नेहरू जी के पास, ड्राफ्टिंग कमेटी अंबेडकर जी के पास थी। इस तरह की बहुत सारी कमिटीज थी। सो, अब हम देखते हैं संविधान को किस प्रकार लागू किया गया, किस प्रकार इसे इनैक्ट किया गया। डॉक्टर बी आर अंबेडकर संविधान को ड्राफ्ट करते हैं और सभा में प्रस्तुत करते हैं। फिर उस पर काफ़ी टाइम तक डिस्कशंस होते हैं, है ना, कुछ उसमें सुधार किए जाते हैं, तर्क वितर्क होते हैं कि ये ठीक है, ये ऐसे होना चाहिए, ये वैसे होना चाहिए। एंड फाइनली जो थर्ड रीडिंग होता है उसके बाद इसे पास कर दिया जाता है। कब? 26 नवंबर 1949 को। और इसके साथ ही उस पर 284 जो मेंबर्स थे ना उनका सिग्नेचर भी कर लिया जाता है। उस संविधान में जो उस समय बना था उसमें 395 आर्टिकल्स थे, धाराएं थे, 8 शेड्यूल्स थे और एक प्रियम्बल था दोस्तों, जिसे कि हम प्रस्तावना भी कहते हैं। बी आर अंबेडकर को संविधान का जनक भी कहा जाता है क्योंकि उन्होंने एक बहुत ही अहम भूमिका निभाई थी संविधान को बनाने की प्रक्रिया में।
अब कुछ आलोचनाएं भी होंगी ही, सो हम कुछ आलोचनाओं पर नजर डालते हैं, कुछ क्रिटिक्स देखते हैं। सो, uh, कुछ क्रिटिक्स का कहना था कि जो संविधान सभा है, जो Constituent Assembly है, ये एक रिप्रेजेंटेटिव बॉडी नहीं थी क्योंकि इसके बहुत सारे मेंबर्स चुनकर नहीं आ रहे थे, वो नॉमिनेटेड थे, ठीक है। एंड कुछ जो क्रिटिक्स थे, जो आलोचक थे, उनका यह भी कहना था कि संविधान सभा में कांग्रेस पार्टी का ही डोमिनेशन था, है ना, कांग्रेस पार्टी का ही प्रभुत्व था, उनकी बातों को काटने के लिए कोई नहीं था, ठीक है, तो ये कांग्रेस डोमिनेटेड था। अब हम संविधान का संरचना देखने देखते हैं, उसका स्ट्रक्चर देखते हैं, और यही जो इसकी संरचना है दोस्तों, यही हमारे संविधान का फीचर्स भी है। सो, पहला हम देखते हैं कि भारत का संविधान एक लिखित संविधान है, ये रिटर्न है। इसे बनाने में दो साल ग्यारह महीने और अठारह दिन लग जाते हैं और इसके साथ ही यह दुनिया का सबसे बड़ा संविधान भी है दोस्तों। अब हम देखते हैं भारतीय संविधान में बहुत सारी चीज़ें जो हैं वो दूसरे देशों से ली गई थी। जैसे कि इसका जो ज़्यादातर जो स्ट्रक्चर है वो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 से लिया गया था। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया 1935 को हम एक तरह से ब्लूप्रिंट भी कह सकते हैं हमारे constitution का। जो फंडामेंटल राइट्स था वो आ, मौलिक अधिकार जो था वो अमेरिका से लिया गया था। Directive principle of state policy ये आपका आयरलैंड के constitution से लिया गया था। और इसका जो ज़्यादा जो पॉलिटिकल पार्ट था, जो राजनीतिक हिस्सा था, वो ब्रिटेन से लिया गया था। इमरजेंसी है ना, इमरजेंसी के समय हमारा जो कॉन्स्टिट्यूशनल जो सॉरी जो फंडामेंटल राइट है वो सस्पेंड हो जाएगा, जर्मनी से लिया गया था, है ना। Rule of law, bicameralism, parliamentary system, ये सब ब्रिटेन से लिया गया था। Judicial review, independence of judiciary, ये सारी चीज़ें अमेरिका से ली गई थी। सो, हर देश से काफ़ी कुछ लिया गया था। सो, इसमें यह भी कहा गया था कि बाइकैमरलिज्म होगा, है ना, संविधान जो है वो सर्वोच्च होगा, रूल ऑफ लॉ होगा, ये सारी चीज़ें थी। फिर हम देखते हैं फंडामेंटल राइट्स यानी कि मौलिक अधिकार। इसका कॉन्सेप्ट अमेरिका के constitution से लिया गया है, जो कि हमारे संविधान के पार्ट थर्ड में है दोस्तों। हमारा जो भारत का संविधान है वो हमें छह मौलिक अधिकार यानी छह फंडामेंटल राइट्स देता है। राइट टू इक्वालिटी, समानता का अधिकार, राइट टू फ्रीडम, स्वतंत्रता का अधिकार, राइट अगेंस्ट एक्सप्लॉयटेशन यानी शोषण के अगेंस्ट हमें अधिकार देता है, रिलीजियस अधिकार देता है हमें, धार्मिक स्वतंत्रता देता है, कल्चरल एंड एजुकेशनल राइट यानी सांस्कृतिक और शिक्षा का संबंध में हमें अधिकार देता है, राइट टू कॉन्स्टिट्यूशनल रेमेडीज देता है, संवैधानिक उपचारों का भी अधिकार देता है। एंड इन जो हमारे जो फंडामेंटल राइट्स है, अगर इसका उल्लंघन होने पर हम सीधे सुप्रीम कोर्ट का दरवाजा खटखटा सकते हैं दोस्तों।
फोर्थ में हम देखते हैं directive principle of state policy, जिसे कि राज्य निर्देशक नीति निर्देशक तत्व भी कहते हैं। ये हमें सोशल और इकोनॉमिक जस्टिस प्रोवाइड करता है। ये एक वेलफेयर स्टेट का सिद्धांत स्थापित करता है दोस्तों। ये हमारे संविधान के पार्ट फोर में दिया गया है। इसमें ना राज्यों को एक्चुअली डायरेक्शन दिया गया है, इन्हें निर्देश दिया गया है कि अगर स्टेट कोई भी लॉ लाता है, कोई भी लॉ बनाता है, तो वो इन्हीं चीज़ों पर बेस्ड होंगी। जैसे कि राज्य के सभी नागरिकों को है ना, उनको उनके लाइवलीहुड यानी जीविका का जो साधन है वो प्राप्त करने का अधिकार है, है ना, राज्य वो प्रोवाइड कराएगी। मेल हो या फीमेल, है ना, सेम काम के लिए उनको सेम सैलरी दी जाएगी। सिटीजन का जो हेल्थ इश्यूज है, जो स्वास्थ्य सुधार है, उसका प्रयास करेगा राज्य, ठीक है, ग्राम पंचायत की स्थापना करेगा। ये सब, ये सारी चीज़ें हमारे directive principle of state policy में दी गई हैं। फिर हम देखते हैं फंडामेंटल ड्यूटीज यानी मौलिक कर्तव्य। ये हमारे कर्तव्य है दोस्तों, हमें क्या करना चाहिए। ओरिजिनली ये हमारे constitution में नहीं था, इसे बाद में ऐड किया गया है। और ऐसे तो ग्यारह फंडामेंटल ड्यूटीज हैं जिनमें से हम कुछ देखते हैं। संविधान को मतलब constitution का पालन करना है ना, उसके आदर्शों को मानना, ये हमारा कर्तव्य है। जो नेशनल फ्लैग है उसका सम्मान करना है ना, जो नेशनल सॉन्ग है, जो राष्ट्रीय गान है उसका आदर करना, ये सब हमारा कर्तव्य है। इन्वायरमेंट की रक्षा करना, हमारी जो नदियां हैं, झीलें हैं, जो एनिमल्स हैं उन सब की रक्षा करना, ये सब भी हमारे फंडामेंटल ड्यूटीज है। फिर हम देखते हैं सेक्युलर स्टेट, है ना, जो इंडिया है दोस्तों वह एक धर्मनिरपेक्ष देश है, ठीक है। भारत यहाँ, भारत में यहाँ पे हर धर्म को बराबरी का दर्जा दिया गया है, हर धर्म को, सभी धर्म को एक नज़र से देखा जाता है और स्टेट का कोई भी रिलीजन नहीं है, ठीक है। यहाँ धर्म को, हर धर्म को सम्मान किया जाता है। फिर हम देखते हैं इंडिया में पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट है, यानी संसदीय प्रणाली है, जिसे हम ब्रिटेन से अडॉप्ट किए थे, है ना, कि यहाँ पे पार्लियामेंट होगा, उसमें दो हाउस होंगे, है ना, लोअर हाउस अपर हाउस, ये सारी चीजें है ना हमने ब्रिटेन से ली थी। फिर हम देखते हैं यूनिवर्सल एडल्ट सफरेज, यानी कि सार्वभौमिक वयस्क मताधिकार। इसमें यह कहा गया था दोस्तों कि 18 इयर्स के ऊपर का हर आदमी और औरत उनको वोट डालने का अधिकार है, चाहे वो किसी भी जाति किसी भी धर्म के हो, वो गरीब हो अमीर हो, वो कुछ भी हो, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता, सभी को वोट डालने का समान अधिकार प्राप्त है।
फिर हम देखते हैं जुडिशरी यानी हमारी न्यायपालिका। हमारी न्यायपालिका दोस्तों वो इंडिपेंडेंट है, वो स्वतंत्र है, है ना। लेजिस्लेटिव और एग्जीक्यूटिव, जो कार्यपालिका और एग्जीक्यूटिव है, ये उसमें इंटरफेयर नहीं कर सकते हैं हमारे न्यायपालिका में। इसके काम में जो है, इस काम में जो कोर्ट जो है वो कोर्ट्स में अगर हम देखें तो जो सुप्रीम कोर्ट है वो सबसे ऊपर है, है ना, वो सबसे ऊपर है, उसके नीचे हाई कोर्ट है और उसके नीचे बाकी सारे अदर डिस्ट्रिक्ट कोर्ट्स वगैरह है। सो यहाँ पे हम देखते हैं एक हायरार्की है, है ना, कि ऊपर फिर उससे नीचे फिर उससे नीचे, मतलब इंटीग्रेटेड है हमारी जुडिशरी। और जजेस को जो है उनका कार्यकाल जो है उसको भी सिक्योर किया गया है, है ना, तो उनको प्रेसिडेंट ही अपॉइंट कर सकते हैं, उनको ऐसे नहीं हटाया जा सकता, उनको हटाने का एक प्रोसीजर भी है। फिर हम देखते हैं हमारा प्रियम्बल यानी प्रस्तावना। ये हमारे संविधान का परिचय पत्र है दोस्तों। एन ए पलखवी पालकवी पालखीवाला, ये एक फेमस जूरिस्ट है, वो प्रियम्बल को आइडेंटिटी कार्ड करते कहते हैं हमारे constitution का। यह जो प्रियम्बल है दोस्तों ये नेहरू के द्वारा लाया गया ऑब्जेक्टिव रिजोल्यूशन पे बेस्ड था। इन शॉर्ट हमारे हमारे संविधान में, हमारे constitution में जो भी बातें कही गई हैं वो सब हम यहाँ पे देख सकते हैं। प्रियम्बल जो है हमारे संविधान का लक्ष्य जो है वो प्रकट करती है। सो, uh, इस प्रियम्बल में इस बात की घोषणा की गई है कि भारत एक समाजवादी देश है, सोशलिस्ट है, धर्मनिरपेक्ष है यानी सेकुलर है, रिपब्लिक है, डेमोक्रेटिक है यानी लोकतांत्रिक राष्ट्र है और यूनिटी को बनाए रखने के लिए भाईचारे यानी ब्रदरहुड को बढ़ावा देता है। इस तरह की सारी बातें हमारे प्रियम्बल में लिखी गई है। एट लास्ट हम ये कंक्लूड करते हैं कि संविधान को फ्रेम करना बहुत ही बड़ी बात थी, क्योंकि इंडिया एक डाइवर्स कंट्री है, यहाँ बहुत सारे जाति और धर्म के लोग रहते हैं। सबके लिए एक संविधान बनाना मुश्किल कार्य था दोस्तों। इस प्रक्रिया में हमारी जनता, नेताओं ने, जो पढ़ा लिखा जो हमारा तबका था, उन सबने पार्ट लिया। ब्रिटिश के द्वारा जो एक्ट आ रहे थे जैसे कि government of India act, August offer, Cripps mission, cabinet mission, ये सब भी संविधान सभा यानी constituent Assembly को बनाने की प्रक्रिया में आ रहे थे कि किस तरह से constituent Assembly को फॉर्म किया जाए, उसमें कितने सीट्स होंगे, उसके मेंबर्स किस तरह से चुने जाएंगे, ये सभी चीज़ें इसमें थी। और वहीं अगर हम संविधान का स्ट्रक्चर देखें दोस्तों तो सेपरेशन ऑफ पावर यानी शक्तियों का पृथक्करण, इंडिविजुअल फ्रीडम, फेडरल कैरेक्टर यानी संघीय कैरेक्टर, जो सेक्युलरिटी की बात की गई है, रिपब्लिक, डेमोक्रेटिक, ये सभी हमारे constitution का स्ट्रक्चर को दिखाते हैं। सो आई होप आपको हमारा ये वीडियो अच्छा लगा होगा दोस्तों। एंड हमारे लिए कोई भी सजेशन है दोस्तों सो प्लीज़ हमें कमेंट करके बताएं एंड हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.